नमस्कार दोस्तों, welcome back to our YouTube channel। दोस्तों बात करेंगे CRYPTO MARKET से जुड़ी आज की कुछ बड़ी और लेटेस्ट अपडेट्स की। तो शुरुआत करते हैं सबसे पहली अपडेट से जो बाइनेंस और टेरा लूना से जुड़ी है। मतलब टेरा लूना में जो क्रैश देखने को मिला उसके बाद काफ़ी सारे होल्डर्स को यहाँ पर एक बड़ा नुकसान हुआ। और उसके साथ ही बाइनेंस की अगर हम बात करें, बाइनेंस का भी एक काफ़ी बड़ा इन्वेस्टमेंट था यहाँ पर टेरा लूना में, लेकिन वो भी आप देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा लॉस में गया हुआ है। Binance CEO reveals $1.6 billion loss in Terra investment, जहां पर बाइनेंस के सीईओ सीजेड बाइनेंस ने यहां पर कुछ बातें कही हुई है टेरा लूना क्रैश को लेकर और इनका कितना लॉस हुआ है, मतलब इनकी कंपनी का यहां पर कितना लॉस हुआ है वो आप देख सकते हैं। $1.6 बिलियन का लॉस यहां पर हुआ है। इसके अलावा अगर हम बात करें यहां पर सीजेड बाइनेंस की, इन्होंने यहां पर एक बड़ा अमाउंट लगाया हुआ था लेकिन इसे सेल नहीं किया था। मतलब एक समय इसकी जो अमाउंट की वैल्यू है वो अच्छी खासी बढ़ गई थी जब यहाँ पर टेरा लूना ने ऑल टाइम हाई क्रिएट किया था, लेकिन उसके बाद आप देख सकते हैं जो यहाँ पर क्रैश देखने को मिला उसके कारण सीजेड बाइनेंस की जो कंपनी है बाइनेंस, उसको एक काफी बड़ा नुकसान हुआ है, जिसके बारे में यहां पर उन्होंने रिवील किया हुआ है। और टेरा के इकोसिस्टम में इतना बड़ा क्रैश होने के बावजूद अगर आप देखें तो यहां पर do coin के ऊपर जो क्रिमिनल चार्जेस है यूएस में वो लगना अभी पॉसिबल नजर नहीं आ रहे। जैसा कि यहां पर लीगल एक्सपर्ट्स का मानना है, आप ये न्यूज भी देख सकते हैं, Do Kwon unlikely to face criminal charges in US से लीगल एक्सपर्ट, जहां पर लीगल एक्सपर्ट का ये मानना है कि do cone को यहां पर क्रिमिनल चार्जेस नहीं लगने वाले हैं यूएस में। जिस प्रकार से अपडेट्स निकल आ रही थी, इन्वेस्टिगेशन लगातार जारी था, लेकिन फिर भी अगर आप देखें तो यहाँ पर इस इन्वेस्टिगेशन से ये बच जाएंगे, क्योंकि अगर हम लूना और यूएसटी की बात करें काफी बड़ा कोलैप्स यहाँ पर देखने को मिला और उम्मीद थी कि यहाँ पर कहीं ना कहीं जो क्रिमिनल चार्जेस है वो इन पर लगने वाले हैं, टेरा के इकोसिस्टम पर लगने वाले हैं, लेकिन वो नहीं लगने वाले। और अभी अगर आप देखें टेरा 2.0 लेकर आ चुके हैं जो यहाँ पर मार्केट में फिर से बढ़ता हुआ नजर आ रहा है, मतलब मार्केट में उतर चुका है और काफी सारे ऐसे इन्वेस्टर्स हैं जो टेरा 2.0 में फिर से विश्वास भी कर रहे हैं। और अगर हम इसके प्राइस की बात करें, टेरा 2.0, luna 2.0 जो लगभग यहाँ पर 6 से 7 डॉलर पर ट्रेड कर रहा है। एयर ड्रॉप यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूट होने लग गए हैं, वर्ल्ड वाइड एक्सचेंजेस पर मिल चुके हैं। इंडियन एक्सचेंजेस की अगर हम बात करें, coindcx, coinswitch, kuber, Wazirx, इन पर अभी अवेलेबल नहीं हुए, लेकिन बहुत जल्द ऑलमोस्ट यहाँ पर 5 से 6 जून को जो एयर ड्रॉप है वो इन एक्सचेंजेस पर भी जितने होल्डर्स हैं उनको प्रोवाइड कर दिए जाएंगे। अब आते हैं अगली अपडेट की ओर, जहां पर आरबीआई ऑफिशियल्स का एक स्टेटमेंट आया हुआ है डिजिटल करेंसीज को लेकर और सीबीडीसी को लेकर। RBI official Reserve Bank of India के जो डिप्टी गवर्नर है उन्होंने यहां पर कहा हुआ है डिजिटल करेंसीज को लेकर central bank digital currencies could kill crypto currencies, जहां पर सेंट्रल बैंक की जो डिजिटल करेंसी आने वाली है वो यहां पर क्रिप्टो करेंसी को किल कर देगी। मतलब यहां पर ये बात कर रहे हैं सीबीडीसी की, जिस पर यहां पर वर्क कर रही है काफी सारी सेंट्रल बैंक्स वर्ल्ड वाइड। अगर आप देखें यहां पर सीबीडीसी पर वर्क कर रही है और इनका यह मानना है कि जैसे ही यहां पर सीबीडीसी आएगी क्रिप्टो करेंसी का जो क्रेज है, जो स्कोप है वो यहां पर खत्म हो जाएगा। जिस प्रकार से बीटीसी, इथेरियम अभी के समय में वर्ल्ड वाइड बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं, कहीं ना कहीं उनमें डाउनफॉल देखने को मिल सकता है सीबीडीसी के कारण, यहां पर इनका ऐसा मानना है। और उनका यह भी कहना है कि जिस प्रकार से यूपीआई की बात करें, यूपीआई और क्रिप्टो करेंसीज एक साथ आए थे, लेकिन आप देख सकते हैं यूपीआई आज के समय में कितना ज्यादा यूज हो रहा है इंडिया में, लेकिन क्रिप्टो करेंसी नहीं हो रही है। तो इनको ये समझ में नहीं आ रहा है कि आपने यूपीआई को सपोर्ट किया है, गवर्नमेंट ने यूपीआई को सपोर्ट किया, अगर गवर्नमेंट यहाँ पर क्रिप्टो करेंसी को लेकर रूल्स और रेगुलेशन बनाती और उसे कहीं ना कहीं सपोर्ट करती तो आप देख सकते हैं क्रिप्टो करेंसी का जो एडॉप्शन अभी के समय में हुआ है मिलियंस में, वो यहाँ पर बिलियंस में भी हो जाता है और काफ़ी सारे लोग यहाँ पर क्रिप्टो करेंसी को एज अ पेमेंट यूज करते हैं। तो यहाँ पर ये इनका ओपिनियन है। अब बात करते हैं अगली अपडेट की। Is Solana a buy with SOL price at 10 month low and down 85% from its peak. जहां पर अगर हम सोल की बात करें, फंडामेंटली काफी स्ट्रॉन्ग कॉइन जो अभी यहां पर काफी ज्यादा डाउन में जा रहा है। अगर हम इसकी पीक की बात करें, ऑल टाइम हाई से ऑलमोस्ट यहां पर 85% डाउन में, मतलब अभी तक लोएस्ट प्राइस पर तो नहीं आया हुआ, लेकिन फिर भी यहाँ पर जो प्राइस है उसमें अच्छा खासा डाउनफॉल देखने को मिला है। तो क्या इस रेंज में इसे बाय कर सकते हैं? अगर हम सोल की बात करें 30 से लेकर 35 के बीच में अगर आपको मिल रहा है तो कहीं ना कहीं यहाँ पर कुछ अमाउंट में बाइंग बन सकती है, क्योंकि यहाँ से ही रिकवरी कर सकता है। मतलब सोल की अगर हम बात करें फंडामेंटली काफी स्ट्रॉन्ग है और कहीं ना कहीं $35 यहाँ पर एक मेजर सपोर्ट का काम करता हुआ नजर आ रहा है, जहां से ये बाउंस बैक कर सकता है, ऐसी उम्मीद यहाँ पर लगाई जा रही है। कहीं ना कहीं सोल में फिर से यहाँ पर जो लोगों का विश्वास है वो देखने को मिल सकता है। अब अगर हम बात करें मार्केट की, तो मार्केट लास्ट 24 आवर्स में 0.33% बढ़ा, टोटल मार्केट के 1.23 ट्रिलियन डॉलर। और अगर हम बात करें बीटीसी की, अभी भी यहाँ पर $30,000 के नीचे और 29,500 जो यहाँ पर एक मेजर सपोर्ट है उसके ऊपर ट्रेड कर रहा है। और ऑल्ट कॉइन्स की अगर हम बात करें, ज़्यादा डिफरेंस यहाँ पर लास्ट 24 आवर्स में देखने को नहीं मिल रहा है। मार्केट में अगर हम न्यूज़ की बात करें, इतनी अच्छी न्यूज़ अभी तक मार्केट में नहीं आ रही। लगातार कुछ महीनों से मार्केट हमें यहाँ पर साइडवेज में दिखाई दे रहा है। बीटीसी जो लगातार यहाँ पर 28 से लगाकर 31 का एरिया है उसी के अराउंड अभी यहाँ पर घूमता हुआ नजर आ रहा है। और कोई भी अपडेट पाने के लिए दोस्तों चैनल से जुड़ जाएं, साथ ही टेलीग्राम को भी ज्वाइन कर लें, वहां पर भी आपको क्रिप्टो से जुड़ी हर एक अपडेट सबसे पहले प्राप्त होगी। अब हम आपको मिलते हैं किसी और नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए अपना ध्यान रखें। Thank you.